Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है एक अचार की रेसिपी। ये हरी मिर्च, अदरक और मूली, गाजर का अचार हम आपको बनाना सिखाएँगे। इसमें डालेंगे हम थोड़े से नींबू। तो मिर्च मैंने 100 ग्राम ली है 200 ग्राम अदरक है, दो मूली और दो गाजर ली है। इन सबको पहले मैंने धोकर सुखा लिया है और फिर हमने इसको काट लिया है। काट कर भी आपने इसका मॉइस्चर ख़त्म कर देना है। तो पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए अचार में। तो इन सभी चीज़ों को आपने पहले मिक्स कर लेना है। तो इसमें हम डालेंगे नमक, तीन तीन चम्मच हम इसमें नमक के डालेंगे। तो जितना मैंने अचार डाला उसके लिए तीन नम, तीन चम्मच नमक के सफिशेंट हैं। और अगर आपका अचार इससे ज़्यादा है या कम है तो आप उस हिसाब से नमक डाल सकते हो। डेढ़ चम्मच हम इसमें हल्दी का डालेंगे। तो ये हमने डेढ़ डेढ़ चम्मच हल्दी का डाल दिया है। और इसमें राई का यूज़ करेंगे। राई से हमारा अचार है, एक तो खट्टा होता है और एक ख़राब नहीं होता। तो तीन चम्मच मैंने राई के लिए हैं, इसको हम पीस लेंगे। तो राई को हमने पीस लिया, इसको भी हमने बीच में ही डाल देना है। तो इन सब चीज़ों को, मसालों को डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। नमक अचार में थोड़ा ज़्यादा ही डलता है, उस हिसाब से आपने डालना, क्योंकि इससे अचार ख़राब नहीं होता। तो ये नींबू है, इनका हम रसा निकाल लेंगे। आधे नींबू का हमने रसा निकाल लेना है और आधे नींबू हम ऐसे ही यूज़ करेंगे। तो जो ये छिलक हैं, ये भी आप फेंकेंगे नहीं, इनको भी हम अचार में ही यूज़ करेंगे। तो ये हमने आधे नींबू का रसा निकाल लिया है, इसको हम बीच में डाल देंगे। इससे अचार में खट्टापन आएगा और ये डालकर हमने इसको मिक्स कर देना है। और जो नींबू ये हमारे जिसमें रसा है, वो वाले नींबू भी हमने यूज़ किया और जिसमें से हमने रसा निकाल दिया वो भी। तो इनको भी हम बीच में ही डाल देंगे। इनका भी जब ये अच्छे से गल जाएँगे तो चार इनका भी बहुत अच्छा बीच में टेस्ट आता है तो ये भी खाने में यूज़ होते हैं। तो इन सभी चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो हमने रसा डाला है उससे जो मसाला है हमारा अच्छे से सभी जो हमने चीज़ें यूज़ की इसमें अच्छे से लिपट जाएगा। तो ये देखिए मसाला हमारा सभी चीज़ों के ऊपर अच्छे से कोट हो चुका है। तो इसको अब हम रखते हैं साइड में। तो ये देखिए मसाला अच्छे से कोट हो चुका है। साइड में कर देते हैं और अब हम एक पैन लेते हैं। पैन में हम डालेंगे सरसों का ऑयल। ये हमने दो कड़छी के छोटे वाले जो कड़छी होती है उसकी हम दो डालेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे। अपने हिसाब से ही, अचार के हिसाब से आपने इसमें दो कड़छी के हिसाब से तेल डालना है। तेल को हमने अच्छे से गर्म कर लेना है जब तक इसमें से धुआँ नहीं निकल जाता, यानी कि कच्चा नहीं रहना चाहिए हमारा तेल। तो इसमें से देखिए धुआँ निकलना हो गया, ये हमने तीन चम्मच राई के लिए साबुत राई का अब हम इसमें यूज़ करेंगे। तो तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं जब तक इसमें से धुआँ ना निकल जाए। इनके हमारा तेल जो है वो कच्चा नहीं रहना चाहिए। देखिए इसमें से धुआँ निकलना शुरू हो गया और राई हम इसमें डाल देते हैं। और राई को हमने अच्छे से तिड़कने तक इसको पकाना है बीच में।
और राई हमारी अच्छे से तिड़क रही है। और इसके बाद हमने गैस को कर देना है बंद। और ये जो हमारा तेल है, इसको हम डालेंगे अपने अचार के ऊपर। गरम गरम ही आपने डाल देना है। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अचार में। तो अब हम इसको मिक्स कर देते हैं एक बार दोबारा से। आप अब हाथ का यूज़ ना करें क्योंकि तेल हमारा बहुत गर्म है। तो इसको हम कड़छी से मिक्स करेंगे। सारा मसाला हमने ऊपर नीचे कर देना है और अब हम इसको डालेंगे अपने किसी मर्तबान में। तो मैंने कांच का मर्तबान यूज़ किया है। तो कांच के मर्तबान में ही अचार अच्छा रहता है, ये सूखा होना चाहिए बिल्कुल। तो इसमें हम सारा अचार डाल देते हैं। और ये हमने सारा अचार अपने मर्तबान में डाल दिया, जो नीचे मसाला बचा था वो भी आपने साथ में ही डाल देना है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अचार बनता है। साथ भी खा सकते हो आप इसको, एक एक दो दिन इसको आप धूप लो आओगे तो ये और भी अच्छा अच्छे से गल जाता है और इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाता है। देखिए बहुत ही अच्छा अचार बना है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.